एक और क्लास है जिसको उन्हें कहा है कि यह defense proteins है यानि हमारी body को किसी चीज़ से बचा रही है और वो चीज़ क्या है वो foreign bodies है जैसे कि bacteria या viruses अब जो bacteria और viruses होते हैं उन पे कुछ markers होते हैं मैं आपको देखाते हूं कि कुछ markers होते है bacteria पे उससे आके यह join हो जाते है proteins हमारी body के cells white blood cells यह protein release करते हैं यह वाले cells हमारी body release करते है इसका जो एक चुटे चुटे पार्ट है यह सब amino acids से मिलके बने होते हैं तो यानि यह भी सब proteins के बने होते हैं अब हमारी white blood cells ने यह produce की है अब इन्होंने क्या किया कि इस तरह से bacteria के साथ आके जोड़ गए ठीक है यह वो है immunoglobins ने बोलते हैं तो यह immunoglobins भी proteins हैं और यह हमारे body में जो भी आएगा bacteria यह virus उसके साथ आके जोड़ जाएंगे और उनके agglutination कर देंगे जैसे एक bacteria आया और bacteria को उसने recognize किया उसके साथ जोड़ गया तो यह immunoglobins कहलाते हैं यह defense proteins हैं यह हमारी body को उससे बचाएंगे अ तो body को signal करेंगे कि एक हमने चीज डिटेक्ट कर लिए इसको kill करवा के यह पर असा करेंगे कि इसको precipitate करा देंगे बहुत सारे जॉइन करा के तो इसको agglutination हो जाएगी यह बहुत सारे जॉइनों के एक तरफ बैठ जाएंगे और हमारी body को नुक्सान ने पहुंचाएंग करेंगे.